एक पहचान मिली गुद्शिखन की निए क्योंकि उसने मंदिरों को मूर्तियों को बड़े पैमाने पर तोड़ना शुक्त है तो उसका नाम ही पड़ गया गुद्शिखन सिकंदर गुद्शिखन गल्योव फंजाबी में गल जाना कहते हैं मिल जाना आप इसलाप स्टीखन करते हैं गल्योव उसकान कारना काते हैं मर जाओ यांशिखन, भाग जाओ चले जाओ जो काम औरलजिखन अपकस्पनी पूरे जीवन काले ने कितने का। वो इन्होंने 1990 में करते नारे थे एक काफिरो एक जालिमो कश्मीर हमारा छोड़ दो ला पर्दिया ला शक्तिया इस्लामिया इस्लामिया लेकिन जम्मू कश्मीर के समय नहीं में मुल्भूत अधिकारती कोई अधार नहीं दी डायलोग टाइम पर सभी ही व्यूर्ज का स्वगत है व्यूर्ज जब भी हम कश्मीर की बात करते हैं कश्मीर के सुनते हैं कि तब हमारे जहन में आता है वहां की वादियां वहां से वहां की हें से बर्फ से ढखे हुए बड़े बड़े परवत और वहां की हसीन वादियां और एक जहां जाकर की बिमार भी बंदा सही हो जाए ऐसा इलाका तो उसके साथ ही कश्मीर के साथ हम जो पचले 30-35 साल से सुनते आ रहे हैं वो होता है वहां का टेर्रोरिजम वो भी अक्स्ट्रीम पर चला गया कभी उपर कभी नीचे ऐसा लगातार हम नीउस पे अक्सर सुनते रहते हैं और उसके बीच एक बहुत बड़ी घटना हुई जिसको अब 32 साल हो चुके हैं वो थी कश्मीरी पंडितों का वहां से निकलना तो उसी ही विशे पे बात करने के लिए हमारे साथ शुशील पंडित जी इंडिया से जुड़ चुके हैं शुशील पंडित जी आपका मैं दी सबाग गया कि आप जैसे महानभाव और ज्यानी पुरश हमारे दीडालोग टाइम पर आए हैं और आपसे मैं जै जानना चाहता हूं कि आप थोड़ा सा अगर अपना फैमिली बैक्ग्राउंड बताएं और आपका और जे एन यू का क्या रिष्टा है जी अमरिदर जी मैं श्री नगर का रहने वाला हूं श्री नगर से ही मेरी माता जी का और मेरे पिता जी का परिवार है पढ़ाई के लिए मैंने अपना अधिकांज समय दिल्ली में बिताया और दिल्ली और श्री नगर के बीच आता जाता रहा मेरे पिता केंद्री ये सरकार के एक उपक्रम में कर्मचारी थे जी ट्रांस्फरेबल जॉब था तो इसलिए उन्होंने सोचा कि कश्मीर में स्टेबिलिटी के साथ पहुंद पाएंगे लेकिन फिर उनको समझ आया कि पढ़ाई लिखाई दिल्ली में बेतर हो सकती है जी तो अधिकांच समय दिल्ली में बीता लेकिन एक पाउं कश्मीर और एक पाउं दिल्ली जैसे रहते थे जी अच्छे तो आप अपने विद्या के लिए आप आई थिंक सो की जी एन यू में भी गए हैं जी हां मैंने दिली इनवर्सिटी से भी ग्रैजुएशन की फिर जी एन यू में जाके पढ़ा दो साल वहां रहा जी और इस पीच मेरी नौकरी भी लग गई तो फिर नौकरी करने लगा इंडियन एक्सप्रेस से मैंने शुरुआत की अपनी नौकरी की फिर कलकत्ते का एक अगबार था टेलिग्राफ जी उसमें चार-पार साल काम किया उसके बाद अपना करियर थोड़ा बदला एक मल्टिनाशनल थी उगिल्वी अन मेथर उसमें काम किया फिर दूसरी मल्टिनाशनल थी मेकान एलेक्सन फिर तीसरी थी जे वाल्ट फॉंसन ये इंटरनाशनल ग्रूप से कम्यूनिकेशन में काम करते थे जी और यहां कुछ 12-14 साल काम करने के ब लगभग 20 साल पहले एक छोटी सी कमपनी और कुछ साथियों के साथ मिलकी काम शुरू किया ओके ठीक तो अब हम आते हैं कि कश्मीर पे जो इस्पेशली 19th of January को I think symbolic day माना जाता है कि वहां से हिजरत करने पड़ी बहुत से हिंदूओं को आप यह हालात कैसे बने 19th January वो एक दरना पड़ा क्या वो पिछले 10-15 साल में बने थे यहां फिर 100-200-500 साल से वो कश्मीरियों की लगातार हिजरत हो रही थी जी दूसरी बात जो आपने कही वही सही है यह कि तेरह सो उन्तालिस में जी इसलामी दौर शुरू होता है कश्मीर का जी शाहमीर एक भगोड़ा था जो स्वात घाटी से भाग करके कश्मीर शरन लेने आया जी वो कश्मीर इसलिए आया क्योंकि स्वात में वो जिस राजपरिवार में था वहां तख्ता पलट करके खुद सुल्तान बनना चाहता था उसमें वो नाकाम्याब था असफल रहा तो जान बचाने के लिए अपने साथियों के साथ भागा कि जो कश्मीर का राजा था सहदेव उसने उसे शरन दी और सोचा कि यह कुलीन है पूंचे परिवार का है तो उ एक अच्छा स्थान दिया जाए युगा था यह 1315 की बात है जी 1349 तक आते आते कश्मीर में कुछ अर्थ अविवस्था भी थी आकर्मन होनों की कारण राजा को बचा के कहीं सुरक्षित स्थान पर रखना पड़ा और पीछे जो अविवस्था थी सेनापती था मंत्री थे उनमें भी कलह थी और उसको चल से मार कर ये खुद राजा बन बढ़ठा कुछ कुलीन लोगों ने इसको मदद भी की उनकी सहमती से बाकाइदा राज तिलक और मंत्रो चार से इनको गदी बिठाया गया और क्यूंकि राजा वंशानुगत होता है तो उस महां से वंश की शुरुवात होती है शुरू में ये तीन चार पिढ़ी पांच पिढ़ी तिलक लगा कर मंत्रो चार के साथ संस्कृत राजभाशा चलती रही और शमसुक दीन वंश कश्मीन पर शासन करता रहा 1349 में ये सुल्तान बने 1450 के बाद संस्कृत गई है और फार्सी आई है कश्मी में कोई युद्ध जीत कर तलवार भांचते हुए घोड़े पर चड़कर ये सेना लेकर नहीं आये थे ये शरण मांगने आये हुए शरणार्थी थे जी और सवात एरिया वो है जो पिशावर के नौर्थ पर है और आइधिक सो पिशावर तो सवात और कश्मीर आइधिक सो अल्मोस्ट सेम लाइन पर आते हैं सेम लाइन पर हैं मुश्किल से ऐस दे क्रो फ्लाई सो किलो मीटर दूर घाटी से तो ये एक ही रीजन था अगर हम इतिहास में जाएं तो इसमें इसको कश्मीर गांधार जनपद कहते थे ये जोग्राफिकली भारत के जो महा जनपद हैं दस महा जनपद हैं उनमें से एक जनपद है कश्मीर गांधार जनपद कहते थे जैसे अंग मगद एक जनपद था तो इसी तरह यह एक सुदूर पश्चिम में उत्तर पश्चिम में भारत का एक महा जनपद था तो एक ही रीजन था लगभग एक जैसी भाशाएं थी संस्क्रेट उस वक्त सब तरफ बोली जाती तो ये हालत है और वहां से सिलसला शुरू होता है हिंदूओं के कुछ पीड़न का क्योंकि ये मुसल्मान थे और ये बहुत ही कम संख्या में थे तो जैसे ही सुलतान बने इन्होंने ईराण से और अफगानिस्तान से और मध्य एशिया से उजबेकस्तान से ताजिकिस्तान से तर्की से ताता इधर से मिश्णरी इसलाम का प्रचार करने वाले बुलाना शुरूर किये और वो बहुत बड़ी संख्या में कश्मीर में आए उनको राज का प्रश्रे भी मिला और उन्हों मुस्लिम सुल्टान होने का फाइदा बल प्रयोग करके भी उठाया वो अपने साथ लच कर लेके चलते थे डराते थे धमकाते थे सताते थे और इस तरह इसलाम को कश्मीर पर लादा जाने लगा जी और इस तरह जब बात बहुत दीरे धीरे बन रही थी ठीक से नहीं बन पा रही थी तो कश्मीर में सूफी प्रचारत के रूप में आए शाह हम्दान ने शर्तने लिख करके सुल्तान को दी कि हिंदूओं को इन में बांधा जाए आज भी आपको वो दस्तावेज जखीरातुल मुल्क में पढ़ने को मिलेगा शाह हम्दान ने क्या शर्तने लगाई थी वो इतनी हुमिलियेटिंग थी कि समझ सकते हैं आपके वहां की जो मूल निवासी रहने वाले थे उस आस्था के लोग जिन्होंने आपको शर्ण दी उनके साथ बाहर से आकर के लोगोंने क्या वेवार शुरूं किया कि उनके मंधिरों पूडा गया और शर्त ये थी के वो उनको फुरसे नई बनाई है उनको रिपेर नहीं करें कि नया मंदिर नहीं बनाए अपने देवी देवताओं को छुपा प्रदर्शन नहीं होगा अगर परिवार में कोई बेटा बेटी भाई धर्मांतरन करके इसलाम स्विकार करना करने वाला है तो आप उसको बात करके मनाएंगे भी नहीं समझाएंगे यहां कर अगे हैं मित्य धंड जैसे दंड के प्रावधान थे आपका कोई संबंधी मार दिया जाता है तो आप उस पर विलाप नहीं करेंbahn यह करेंगे इसलिए 20ii घोड़े पर नहीं बैठेंगे अगर अंगूठी पेनी है तो उसमें नग नहीं जड़ा होना चाहिए अगर क कोई मुस्लिम यात्री आता है तो आप उसे तीन दिन तक अपने घर में शरण देंगे मुफ्त कम से कम तीन दिन अगर दो मुसल्मान बात कर रहे हूं तो आप वहां से हट जाएंगे इतलब ऐसी अपमान जनक शक्त है वो डॉक्मेंट अपेलिबल है अभी जी उस मैं आपको डॉक्मेंट का नाम बता रहा हूं उसका नाम है जखीरातल मुल्क और उसमें शाह हमदान की शक्ते हैं जो उसने सुल्तान को कहा था कि ऐसे नहीं मानेंगे हिंदु यहां और पहला पलायन ठीक उसके आठदस साल बाद वहां पर एक सुल्तान आया उसका नाम था सिकंदर उसको एक पहचान मिली बुद्शिकन की क्योंकि उसने मंदिरों को मूर्तियों को बड़े पैमाने पर तोड़ना शुरू किया तो उसका नाम ही पढ़ गया बुद्शिकन सिकंदर बुद्शिकन तो इस सुल्तान सिकंदर के दौर में सबसे पहला बड़ा पलायन कश्मीर म था और बहुत संक्यक हिंदु के पलायन से गाटी लगब खाली हो गई तीन उन्होंने विकल्प दिए गयल्योग पंजाबी में रल जाना कहते हैं मिल जाना यानि आप इसलाम स्विकार कर लो गयल्योग जाना कहते हैं मर जाओ या भाग जाओ चले जाओ जान बचाके तो ये तीन विकल्प दिये उन्होंने और चले जाओ भी आसान विकल्प नहीं था वो मौका नहीं दे जनेयूं के मनों जनेयूं के धेर लग गए लोग बांध बांध कर बोरियों में बंद करके पत्थर डालकर जीर में डुबो दिये गए आज भी उस जगा को बट मजार कहते ह शिकारे वाला नाव वहां ले जाने से घबराता है इसको लगता है कि यहां कुछ अद्रिश शक्तियां है कोतर खान के पास मतलब आप नाव में हो आप कहें वहां से चलिए वो कहता है नहीं उस तरफ मत चाहिए तो इस भयावा अत्याचार से कश्मीर घाटी जूची रही 1349 में पहला सुल्तान आया तो जब तक महराया रंजीत सिंग्ने 1819 में मुक्ति नहीं दिलाई तब तक चार दौर आ चुके थे शुरू में सुल्तानों का दौर था जो 222 साल चला फिर 15 साल के लिए चक आये जो शिया थे उसके बाद मुगल आ जिन्हों ने चकों को 1752 में हराया और फिर 1752 से 1819 तक पठाग रहे यह दुरानी वंश था जो अफगानिस्तान में शासक था और उनका गवर्नर होता था कश्मीर के सबसे भयानक काल इनका था जी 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 जब मुगलों का काल था तो कश्मीर से ही पंडित कृपा राम पांच सो लोगों का जथा लेकर गुर्तेग बहादर जी के पास अनदपुर साहब पहुचे और कहा कि गुरु जी तिलक जनेयों की रक्षा कीजिए और सब जानते हैं कि उस रक्षा में गुरु जी ने कैसे अपना शीष दिया और उनके शिश्यों न भाई मती दास ने, भाई सती दास ने, भाई दयाला ने कितने भयानक अमानवी अध्याचार सहे उस वक्षा मुगल गवर्नर कश्मीर का इफ्तिखार खान था लेकिन क्योंकि गुरु जी ने स्विकार किया कि हम ढाल बनेंगे हिंदू की, कश्मीर के सताय हुए हिंदू की तो उन्हों ने आशवासन लिया कि जाओ सिकंदर इफ्टेखार खान को कहो कि हमारे गुरू को अगर इस्लाम स्विकार करा दो तो हम सभी इस्लाम स्विकार करें एक एक दो दो करके क्यों किसी को सकाते हैं तो गुरू महराज ने अपने ऊपर ले लिया उस संकट को और इसी लालच में के सारे के सारे समुदाय को एक जटके में मुसल्मान बना ले गुरु महराज को दिल्ली लाया जाया औरंजेब के सामने खुद तीन दिन तक औरंजेब को लाल किले में गुरु महराज से चर्चा करके उनको मनाने में लगे कि आप मान जाईए और गुरु महराज उनको हिंदू का भारत का अध्यात में बता रहे थे तो उनको लगा कि ये नहीं मानेंगे और खुद भी इस मामले में द्रड़ हैं लेकिन अपने शिश्यों को कैसे तड़कता देखेंगे तो उनके सामने उनके शिश्यों को जो अमान भी है अध्याजारों से गुजरना पड़ा भाई मतिदास भाई सतिदास भाई दयाला आरे से चीरे गए तेल भीगोई रूई को सरकर्णों में बांध कर को जिन्दा जलाया गया पुलती हुई देग में भाई दयाला को बिठाया गया गुरु महराज समाधी में रहे और फिर गुरु महराज का शीश लिया गया ये सब इतिहास में दर्ज है गुरू महराज के बलिदान के बाद वही कृपा राम गुरु गोबिन सिंग जी जो जब किशोरा वस्था में थे उनके शिक्शा गुरू हुए उन्होंने उन्हें संस्कृत भी पढ़ाई, फारसी भी पढ़ाई दशम गुरु गुरु गोविन सिंग जी महाराज बहुत विद्वान गुरु थे उन्होंने फार्सी में जफर नामा भी लिखा उन्होंने संस्कृत में बिचितर नाटक भी लिखा उन्होंने ब्रज में भी कविताएं की दशम गुरंथ लिखा यही कृपा राम जी जो उनके शिक्षा गुरु थे बाद में जब गुरु माराज ने खालसा सजाए तो कृपा सिंग हुए और चमकोर के युद्ध में वीरगती को प्राप्ट हुए तो मैं अपने सिख मित्रों को कई बार कहता हूं कि जो आपका स्वरूप है इसका कारण हम कश्मीरी हिंदू ही हैं जिनके बलिदान जिनके लिए गुरु तेख बहादर जी ने बलिदान दिया और बलिदान से प्रेरित होकर गुरु गोविन सिंग्जी को लगा कि अब सिर्फ अध्यातन से काम नहीं होगा अब हमें मुगल सेना से इसलामी अत्याचार से लोहा लेना पड़ेगा और उन्होंने खालसा सजाए यिद्ध के लिए अपने अन्याईयों को सिख्खों को तयार किया और ये जो पंज कके हैं ये खालसा स्वरूप की मूल निशानी बने हैं केश, कंगा, कच, कडा, क्रपान ये स्वरूप खालसा का गुरू गोविन सिंग्धी का दिया हुआ है और उसके मूल में जो प्रेरना है वो उनके पिता नवे गुरू गुरू श्री तेक बहादर जी के अभूत पूर्व बलिदान और उनके शिष्यों की अभूत पूर्व यात्नाओं के चलते हुए बलिदान के कारण है तो मैं सिख गुरूओं के प्रती वही शद्धा रखता हूँ जो सिख स्वैम अपने गुरूओं के प्रती रखते हैं मुझे नहीं लगता इतिहास में मेरे समुदाए के लिए जो बलिदान नुए गुरू ने दिया घश्म गुरू ने दिया और उनके अम्याईों ने दिया उसका कोई दूसरा उदाहरन देखने को मिल सकता है और हम एक समुदाए के नाते यह एक क्षण के लिए भी नहीं भूल सकते हैं हमारा रोम रोम रही है हम कभी उसका मूल नहीं चुका सकते हैं जैसे पंडित जी आपने बताया कि महराज रेंजी सिंग के राज तक वहां पे कश्मीरी पंडित बहुत अच्छे रहे आइधिंग सो कि उसके बाद भी जब ढोगरा रा जाया तब तक सही रहा आइधिंग सो कि 1947 तक लेकिन उसके बाद तो एक सेक्टूर कंट्री तो इसमें आपको क्या दिक्कत आगी जो कि एक डेमोक्रेसी थी एक उनकी अपनी इतनी बड़ी एक फौज थी कंट्री की और सब कुछ था उसमें आपको दिक्कत क्यों आई देखिए बड़ी विडम्बना है कि जब 1947 में पूरा देश आजाद हो रहा था और देश में अपना शासन आ रहा था कश्मीर जो लगभग 700 साल से सिख और डोगरा शासन के अंदर शानती से रह रहा था उसको फिर एक मुस्लिम शासक के हाथ में सौप दिया गया और देश का संविधान जो पूरे देश में लोकतांत्रिक सेक्यूलर डेमोक्राटिक डॉक्यूमेंट था कॉंस्टूशन था उसको कश्मीर में नहीं लागू किया गया इस मुस्लिम शासक को एक निरंकुष शासक के नाते आप मुस्लिम शासक मेंस की आप शेख अब्दुल्ला जी की बात करें जी हाँ जी हाँ शेख अब्दुल्ला को एक निरंकुष शासक भारत की संविधानिक मान्यताओं और मर्यादाओं के बाहर रहकर के शासन करने वाला शासक बनाया गया आपको यह जान के हैरानी होगी कि शेख अब्दुल्ला और उसके तीन साथी भारत की सम्विधान सभा में थे 26 नवंबर 1999 को जो भारत ने अपना सम्विधान बनाया उस प्रक्रिया को संपन्य किया तो उस सम्विधान पर हस्ताक्षर करने वालों में शेख अब्दुल्ला और उसके तीन साथी भी थे यह सर्व सम्मती से बना सम्विधान था लेकिन उसी सम्विधान को शेख अब्दुल्ला ने जम्मू कश्मीर पर लागू करने से मना किया जिस सम्विधान को उसने खुद सहमती दे कर बनाया था विशे ये नहीं है कि उसने लागू करने से मना किया या उसने कोई और सम्विधान अपने लिए मांगा विशे ये है कि हमने ऐसा होने दिया हमारी विवस्था ने हमारे प्रधान मंत्री ने जवार लाल नहरू में उनकी इस मांग को स्विकार किया आज तक बताया नहीं गया है कि ऐसा क्यूं था ऐसी क्या कमी थी भारत के सम्विधान में अगर कमी थी तो मिल बैटके उसको दूर करते अगर कोई नई चीज कश्मीर के लिए है तो वो पूरे भारत में लागू करते हैं हम एक देश थे एक नागरिक थे लेकिन नहीं क्यूंकि उस सम्विधान में निरंकुष होने की गुनजाईश कम थी तो शेख अब्दुल्ला को मनमानी करने देने के लिए भारत के उस सम्विधान को कश्मीर में लागू होने से रुका गया और जब आप देखते हैं जमु कश्मीर के उस सम्विधान को तो आप पाते हैं कि जैसे भारत के सम्विधान में fundamental rights हैं, मूलभूत अधिकार हैं, जिनकी अवहेलना तो भारत की संसद भी नहीं कर सकती, कोई कानून अगर बनाना चाहे और वो मूलभूत अधिकारों के आड़े आता हो, तो ऐसा कानून बन भी नहीं सकता, लेकिन जम्मू कश्मीर के समविधान में मूलभूत अधिकारों की कोई अवधारना ही नहीं, अब तो खेर वो समविधान निरस्थ हो गया है, 370 के निश्प्रभावी होने के बाद, लेकिन जब तक था, उसमें मूलभूत अधिकार नहीं थे, दूसरा, भारत के समविधान में अलपसंख्यकों के लिए विशेश प्रावधान है, जो बहु संख्यकों तक अबलब्ध नहीं है, लेकिन जम्मू कश्मीर के समविधान में तो माइनौरिटी वर्ड अलपसंख्यक वर्ड एक बार भी कहीं नहीं आता है, तो ये एक रिग्रेसिव डॉक्युमेंट था ये एक तानाशाही का उजात है जिसे खुशी खुशी शेख अब्दॉल्ला को दे दिया गया और गजब की बात ये है कि कश्मीर के समविधान में क्योंके माइनौरिटी वर्ड नहीं है तो जम्हु कश्मीर के शासकों को ये आजादी थी कि आप भारत के समविधान में अगर कुछ अच्छा लगे तो ले लेना तो उन्होंने माइनौरिटी की अवधार ना भारत के समविधान में ली क्योंकि भारत के समविधान में मुसल्मान माइनॉरिटी थे तो एक मुसलिम मैजॉरिटी राज्य में माइनॉरिटी के लिए जो प्रावधान थे वो मुसलिमों को दे लिए गए वहां की मैजॉरिटी को माइनॉरिटी मान लिया गया आप सूचिए कितनी विक्रति आप जो कहना चारे हैं कि मुसलिम वहां स थोखा धड़ी कश्मीर की शासन व्यवस्था ने अपनाई और भारत की शासन व्यवस्था ने अपनाने दी केवल और केवल इस खुश फैहनी में इस भ्रह्म में कि इस तरह की रियायतें इस तरह की लूट मार इस तरह की थोखा धड़ी से वहां के मुसल्मानों को खुश किया जाएगा वो एहसान मंद होंगे और एहसान मंद होकर के भारत को चाहने लगेंगे भारत के प्रती वफादार हो जाएगे हुआ ठीक इससे उलट जो काम औरंग जेब अपनी पूरे जीवन काल में नहीं कर पाया वो इन्होंने 1990 में कर दिया घाटी को हिंदूओं से खाली करा लिया जिस काल को सुल्तानों के दौर में गुरु तेख बहादुर जी ने अपने बलिदान से रोका वो काम भारत की लोक तांत्रिक रोस्था में सर्वोच न्याले उच्च न्याले और जिला कोर्ट्स और सेशन कोर्ट्स के होते हुए आजाद मीडिया के होते हुए चुनी हुई संसद के होते हुए एक ताकतवर प्रधान मंत्री के होते हुए पंद्रा लाख की फौज के होते हुए इस युग में इस देश की व्यवस्था में होने दिया, यही सब बहाने होते थे, न तब मध्ययोग में जब अत्यचार होते थे, अगर गुर्गोविन जी ने खालसा सजाए, अत्यचारों के भुरुत तो इसी लिए सजाए, कि हमारे पास अपनी सेना नहीं थी, हमारे पास अपनी अधालत नहीं था जिसकी शरण में जाते हैं हमारे छोटे-छोटे राज्यों में बटा हुआ देश था एकता नहीं थी लेकिन इस बार तो ऐसा कुछ नहीं था यह सारे बहाने तो काम नहीं करते हैं लेकिन यह भी किसी काम नहीं आए यह देखिए कितनी बड़ी विड़म बनाए तो परिस्थितियां ऐसी रही ऐसी बनाई गई आपने बिल्कुल ठीक कहा यह रातो रात नहीं हुआ हम लोग इन छेसो सालों में कटते कटते घटते घटते मुश्किल से चार-पांच प्रतिशत की जनसंख्या रह गई थी घाटी में मुझे नहीं मालूम आपने एक आक्रान्ता और आतताई बहुमत के समाज में रह करके कोई अनुभव ऐसा लिया हो जिसमें आपको सुभे शाम हर रोज अपमान और भेदभाव सहना पड़े हिंसा सहनी पड़े कश्मीर में हम लोग रह रहे थे लेकिन रह कम रहे थे सह जादा रहे थे और दिल में एक भ्रम था कि ये 90 करोड का देश 1990 में भारत की जन्सें क्या लगबग 90 करोड थी कि ये 90 करोड का देश 15 लाग की फौज वाला देश हम चाहे संख्या में कितने ही कम क्यों ना हो हमारी तरफ अगर कोई टेड़ी आख करके भी देखेगा तो उसकी फिर खैर नहीं है और जब तक तिरंगा लहरा रहा है कश्मीर के सचिवाले पर और भारत की फौज बदामी बाग च्छावनी में बैठी है कोई हिम्मत नहीं कर पाएगा हमें छिड़ने की ये सब एक बहुत बड़ा भ्रम साबित हुआ फारुक अब्दल्ला मुख्य मंत्री थे मुफ्ती मुख्य मंत्री थे जेनरल जकी नौर्डन कमांडर थे आर्मी के जी सेना इंबैठी रह गई पुलिस और अर्दसैनिक बल तैनात नहीं किये गए प्रशासन गायब हो गया मानों आप मीच कर खुली छूट दे दी कि जो करना है करो और हम लोगों को जो पहना था जो जेब में था जी गठरी मांदने की भी फुरसत नहीं मिली और अपनी बेहन बेटियों को बचाने के लिए बुड़े माबाप और चोटे बच्चों के लिए हम लोगों को निकल करके आना पड़ा हुमने सुन अप्रे में तो उस वक्त तब भी कि ये महीनों तक एक दौर चला अब जैसे पहला बंधमा का 1988 महीं लगभग इथल जुलाई के महीने में हुआ जब नहीं और सेप्टेंबर में शायच हुआ पोस्ट एंट टेलिग्राइफ ऑफिस है कश्मीर में केमडी बसड़े के पास में है मैसोमा से थोड़ा आगे जाके जहां मौलाना अजाद रोड पर वो सड़क मिलती है वहाँ पर टेलिग्राइफ ऑफिस है वहाँ पर धमाका हुआ कुछ दिनों बार डियाइजी वटाली के घर पर फाइरिंग हो गई रात का कर्फ्यू लग गया यह 1988 की बाद मैं कश्मीर में था मेरे होते होते रात का कर्फ्यू लगा हमें शाम होते होते फटा फट फट घर पहुंशना पड़ता और 1999 में 89 13 सितंबर को हमारे समुदाए के एक प्रमुख नेता जाने माने अड़ोकेट थे और बीजेपी के स्टेट के वाइस प्रेजिडेंट थे चनाव लगते थे वो उनका नाम था पंडित टीकालाल टपलू उन्हें सरयाम गोली मार दी गई पंडित नीलकंट गंजू थे हाई कोर्ट के रिटाइड जज थे लेट सेवेंटीज में सरयाम हरी सिंग हाई स्ट्रीट जो के श्री नगर जो राजधानी है उसके दिल की तगा है वहाँ उन्हें गोली मार दी गई पंडित प्रेमनाच भठ है अनंतना के बहुत लोगप्री और जाने माने नेता भी थे अड़ोकेट भी थे साहसी थे उन्हें रास्ते चलते गोली मार दी गई तो हमारी समुदाई के जो जाने माने लोग थे जिन से हम प्रेरना लेते थे जिन पर गर्व करते थे उनकों निशाने पर लिया गया है ताकि पूरे समुदाई में आतंक फैलाया जा सके यह फारुक अब्दुल्ला की नित्रत्व की सरकार थी जो नाशनल कॉंफरेंस और कॉंग्रेस की गठवंधन से चल रही थे इसी बीच चुनाव हो गए देश में राजी गांधी की सरकार दिल्ली से हार गई वीपी सिंग की सरकार आई इसको बीजेपी का भी समर्थन था इसको लेफ्ट फ्रंट का भी समर्थन था कई छोटे मोटे दल मिल करके सरकार चला रहे थे काम उस वीपी सिंग ने मुफ्ती महमत स Gotcha को अपना ग्रह मंत्री बनाया दो या चार दिसंबर को इस सरकार ने शपत ग्रहन की और आठ दिसंबर को नाटक हो गया मुफ्ती मुहमद सईद की छोटी बेटी रुबिया सईद का अफ़रन का नाटक और उस नाटक के चलते हफते भर में इन्होंने छे खुंखार आतंकवादी छोड़ दिये इससे जो पूरा जिहाद का एक दौर चल रहा था शुरुवाती दौर उसको जैसे स्टेरोइड शॉर्ट मिल गया उसको पंक लग गए ये मैसेच चला गया कि इस सरकार को जुकाया जा सकता है इसको दबाया जा सकता है और उसके बाद कतल उगारत का एक ऐसा दौर शुरू हुआ कि सब कुछ खुलन खुलना होने लगा जो पहले छुपते छुपाते होता था मस्जिदों में लौट स्पीकर्स पर एलान किये जाने लगे नारे लगने लगे मज में होने लगे, जलूस निकलने लगे, हिटलिस निकलने लगे, दिवारों पर दर्वाजों पर नोटिस चिपकाए जाने लगे आम चलते लोगों को, टारगेट किया जाने लगा गजब तो तब हुआ जब चार जनवरी 1990 को अख़बार अलसफा के फ्रंट पेज पे एक नोटिस चपा कि काफिरो कश्मीर घाटी खाली कर दो वरना तुमारी खैर नहीं, यह हिजबुल मुजाइबीन के वो जो दो कलाशनों के बीच में कुरान रखके जो उनका एक एम्बलम है उसके साथ तो यही नोटिस फिर छे जनवरी को आफ़ताब नाम के अख़बार में पहले पन्ने पर रिपीट भी हुआ कोई कारवाई नहीं, कोई पुलिस नहीं, कोई ठाना नहीं, कोई administrative action नहीं, कोई curfew नहीं, कोई जामा तलाशी नहीं, कोई checkpoints नहीं, कुछ नहीं मानो, उन्हें खुली छूट मिल गई, और जब ये दहशत बढ़ते बढ़ते, रात भर, मस्जिद के लाउट स्पीकर्स से तक्रीरें और नारे, और टेप, बजाए आए नारे थे, आए काफिरो, आए जालिमो, कश्मीर हमारा छोड़ दो, ला घर्बिया, ला शर्किया, इसलामिया, रूस पे लर्जा तारी है, अब कश्मीर की बारी है, कश्मीरी में नारे लगते थे, आएसगर इस पनमी पाकिस्तान, बटवरुस्त, बटने उसान, जिसका मतलब है कि हमें चाहिए पाकिस्तान, हिंदू मर्दों के बिना लेकिन उनकी महिलाओं के साथ, तो य यह दौर शुरू हुआ, अब हिंदू कश्मीर में किसी एक जगा कॉंसेंट्रेट होकर के नहीं रहते थे, हम लोग छित्रे हुए थे, किसी महले में एक घर, दो घर, किसी गाउं में तीन घर, चार घर, हम पूरे कश्मीर में, हर कस्बे में, हर महले में, हर गाउं में थे, और हमारे रहते हुए क्यों कि हम जानते थे कौन क्या कर रहा है, कौन कैसे रह रहा है, हम भाशा भी जानते थे, इलाका भी जानते थे, जहनियत भी जानते थे, तो उनको लगता था कि हमारे रहते उनका ये जिहाद काम्याब नहीं हो पाएगा और हम क्योंकि भारत के वफादार थे हम को अपने इस मुहिम में नहीं जोड़ पाएंगे और हम अपनी आस्था अपना धर्म भी नहीं छोड़े तो उन्हें यही उपाय सुझा कि हमें मारा जाए हमें आतंकित किया जाए और हमें निकलने पर मजबूर किया जाए तो जो आपका प्रश्न था कि ये रातों रात एकदम से तो हुआ नहीं आपने बिल्कुल ठीक सोचा ये एक शुन्योजित शडियंत्र और अभियान के साथ हुआ जिसमें भयंकर हिंसा थी, सामुहिक नरसंगार थे, बलातकार थे, अपहरन थे, घरों का आग लगाया जाना, मंदिरों का तोड़ा जाना, ये सब उस अभियान का हिस्सा थे जी, तो इसी के साथ ही एक गिलानी साब तो अक्सर कहते हैं कि ये तो जगमोहन की साजिश है और जहां फिर जो एक एक एक्स पैर्रिस्ट अब तो आई थिंक सो बतने हैं रो में स्टीम में आ चुके हैं और जे जम्मू कश्मीर जो फ्रंट था उनके लिबरेशन फ्रंट तो वो सभी यही कहते हैं कि पंडित तो हमारे भाही हैं तो हम तो इनको कुछ नहीं कहना चाहते हैं लेकिन यह जगमोहन साहब का कोई साजिश थी इवन कि आज भी मैंने कल आज हम 20 तरीक को यह रिकॉर्ड कर रहे हैं कि 19 को मैंने कल देखा था कि कई लोगों ने यह लगा तो कश्मीरियत थी वहां पर कश्मीरियत एक बहुत बड़ा एक driving force है कश्मीरियों में और वो तो भाई की भाईचारी में रहते हैं लेकिन वो सारा जगमोहन का ही सारा किया कर रहा था उसको आप क्या reply करना चाहते हैं लिकिए जूट भी ऐसा बोलें कि जो थोड़ा बहु हुई 18 जन्वरी को as governor मैंने आपको यह जितने हाथ से बताए 13 सितंबर 1999 को पंडित टीकलाल टपलू को मारा गया 2 दिसंबर को नीलकंट गंजु हाई को जज को मारा गया 28 दिसंबर को पंडित प्रेमनाथ भट को अनंतनाग में मारा गया यह बड़े बड़े नाम बता हुँ मैं ना उन लोगों के जिक्र नहीं कर रहा हूँ जो आम नागरिक थे जो मारे गये यह बड़े नेत्रत्व की बात कर रहा हूं चार जन्वरी को अलसफा में छपता है नोटिस छे जन्वरी को आफ्ताब में छपता है और अभी governor कहीं भी नहीं है जग्मुहान अच्छा सर्दियों में जम्मु कश्मीर की राजधानी जम्मु होती है जी बलकुर तो अठारा जन्वरी को जब वो आए तो उन्होंने जम्मु में चार्ज लिया और दो दिन मौसम खराब था तो वो फ्लाइट से श्री नगर आ भी नहीं पाए और इस बीच उन्निस जन्वरी को जैसे बांध तूट जाता है और पानी बेह निकलता है इस तरह कश्मीर से हिंदूओं का पलायन हुआ उन दिनों न तो मोबाइल फोन थे न इमेल थी न व वाट्साप ग्रूप थे तो कैसे आपने लोगों तक समाचार भेजे होंगे उन दिनों तो टेलेविजन भी नहीं था धंका जी पैटलाइट तेलेविजन भी नहीं आया था कोई नेटवर्क भी नहीं था आप बता दीजे नेटवर्क पर कोई घोशना हुई हो रेडियो स बखे नहीं ते तो कैसे कठा किया होगा लोगों कैसे बताया होगा कि चलो निकलो और फिर लाखों लोगों के लिए क्या इंतिजाम किया होगा लाखों लोगों को एक जगा से दूसरी जगा निकालने में अभी यमन से भारत ने नागरिकों को फसे हुए नागरिकों को निकाला फ्लाइट्स निकालनी पड़ती है फसे हुए लोगों को निकालने के लिए कित मतलब लोगों को पागल या मूर्ख समझने की एक सीमा होती है और जब वो आप सीमा पार कर जाते हैं तो आप अपनी मूर्खता का परिचय देते हैं कि हम कुछ भी कह लेंगे और उस पो विश्वास कर लिया जाएगा ची और इसके बाद जेके एलेफ तो जग मोर्खन नहीं बनाई जम्म कश्मीर लिबरेशन फरंट हिजब्ल मुजाहिदीन तो जग मोर्खन नहीं बनाई नीलकंट गंजु जस्टिस को तो नहीं मारा जग मोर्खन था-ई- आतंकित किया, किसने निशाने पर लिया, किसने मंदिर तोड़े, किसने घर जलाए, किसने सामुहिक नरसंगार किये, किसने बलातकार किये, उन्हीं के चलते तो ये पलायन हुआ, क्या आप किसी को घर बैठे, सदियों से, पीडियों से जो घर में बैठा हो, उसको कह सकते हैं कि चलो चलो जरा बाहर निकलो कुछ दिनों के लिए मुझे यहां के मुसल्मानों को सीधा करना है इनकी जो ठियोरी है वो यह है जगमुहन ने का भई मैंने यहां पर bombardment करनी है aerial bombardment तो वो precision के साथ तो हो नहीं सकती आप लोग भी मारे जाओगे तो जरा चलो जब आप निकल जाओगे फिर मैं यहां घलूगारा करूँगा और उनका सब को खतम कर दूँगा इसलिए उसने हिंदूओं को बाहर निकाला एक बार यह मान भी जाएं के चलो ऐसा शायद कहा होगा तो उसके बाद वो घलूगारा हुआ क्यों नहीं भई मारा क्यों नहीं किसी को तो यह पागलपन की इंतहा है पढ़े लिखे लोग भी जब यह रटा रटा पहाडा पढ़ते हैं और आज भी लगादार पढ़ते चले आ रहे हैं इस से साफ जाहिर होता है कि इन्हें अपने किये का मलाल भी नहीं है यह आज भी उस पर लीपापोती करना चाहते हैं वहाँ पर जो घटा उसके विशे में कोई समवेधन शीनता नहीं है बलकि पाखंड है और उसी मू से उसी सांस में कहते हैं कि यह हमारे भाई है हमारा तो घी शक्र का साथ है हम तो इकठे रहते आएं है तो आप सोच सकते हैं कि यह मकारी की क्या इंतहा है कि दिल में क्या है और जुबान पर क्या है कौन भरोसा करेगा